रामायड में वड़ी थे कि रामण पंचवटी से माता सीता का हरण करकी पुस्पक बिमान से लंका लेकर आया था प्रभु सिरीराम लंका बिजय के बाद अयोध्या इसी बिमान से पहुँझे थे आये जानते हैं कि पुस्पक बिमान कैसा था और क्या है इसका अश्यर जनकत थे पुस्पक बिमान के निर्माता भी शुकर्मा थे कुछ के अनुसार पुस्पक बिमान के निर्माता ब्रह्मा थे ब्रह्मा निया बिमान कुबेर को भेट किया था कुबेर ने इसे रामड ने छीन लिया रामड के मृत्यू के बाद विभी शड़ इसका अधिपती बना और उसने फिर से इसे कुबेर को दे दिया कुबेर ने इसे श्री राम को पहार में दे दिया था पुस्पक बिमानिक यात्री बिमान था महारिशी भार द्वास द्वार लिखित बैमानिक सास्त के अनसार गोधा परोश प्रलै अस चलत रूप लड़ा को बिमान थे बाल में की रामार्ट के अनसार उस पक बिमान मोर जैसे आगरती का काश्चरी बिमान था जो अगनी आवायू की साममान भी बुर्जा से चलता था उस पक बिमान की तीवर गती थी और चालक की इच्छनसार इसे किसी भी दिसा में गती सील रखा जा सकता था इस बिमान को छो वाजे मरिश्वर्डम सिर्यां वेडियां गुप्ति ग्रिह अटा लिकाएं तथा नीलम से निर्मिल सिंग्हाजन थे यह अनेक प्रकार के चित्र एवं जालियों से यह सु सज्जित था यह दिन और रात दोनों से में गति मान रहने में समर्थ तक्निक दृष्टी से पुस् पुस्पक विमान के भारी में यह पता चला है कि वह उसी व्यक्ति से अंचालित होता था जिसने विमान संचालन से संबंदित मद्न्तर सिंद्ध किया हूं मिशलिए जिसके हाथ में विमान को संचालित करने वाला रिमोट हो सोथ करता भी इसे कमपन तकनीक से जोड़ कर द से भी युक्त था इस बिबर से जाहिर होता है कि यह उन्यत प्रद्योगी की और वास तो कला का अनूठा नमूना था